रेड बटन दबाकर मेरी चानल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाएं आने वाली नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए एफूडीज वल्कम टू माई चानल कुक विद ऐसेस जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि मैंने कितनी अच्छी और जाग वाली कॉफी बनाई है वो भी बिना मशीन के तो अगर आप भी अपने लिए और अपने परिवार वालों के लिए ऐसी ही टेस्टी कॉफी बनाना चाते हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर आकरी तक ज़रूर देखिए कॉफी बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप दूद देट से दो चम्मच पानी दो चम्मच चीनी और देट छोटी चम्मच कॉफी पाउडर तो चलिए बनाते हैं जागवाली कॉफी इसके लिए हम लेंगे खाली मग और इसमें डालेंगे कॉफी पाउडर चीनी और पहले इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें हम एक चम्मच पानी डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे और अब हम इसे इस तरह से चलाते हुवे अच्छे से फेट लेंगे अगर आप इसे टेबल पर रख कर फेटेंगे तो ये थोड़ा इजी हो जाएगा इसमें थोड़ा हाथों की एक्सेसाइज हो जाती है बट एंड रिजल्ट आपको बहुत ही आसम मिलते हैं थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि आपकी कॉफी का कलर थोड़ा लाइट हो गया है ये आप देख सकते हैं वीडियो में अभी भी आपको इसे अच्छे से फेट ना है तोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि कॉफी और लाइट हो गई है अगर आपको फेटे टाइम में थोड़ी सी टाइट लगे तो आप थोड़ा सा पानी आड़ कर सकते हैं एं ट्रस्ट मी यह बहुत ही अच्छी कॉफी बने की आप इसे जरूर ट्राय करें तो देखिए कॉफी कितनी फ्लफी हो गई है और चीनी भी अच्छे से इसमें घुल गई है तो अब जो यह हमने कॉफी का मिक्षिर बनाया है एक कप में डाल लेंगे दूद को भी मैंने बिल्कुल अच्छे से गरम कर लिया है अब ध्यान रही जब आप इसमें डूद डाले तो थोड़ा उपर से डाले बिल्कुल पास से नहीं आप देख सकते हैं वीडियो में मैंने कितना डिस्टिंस मेंटेन किया है इस से बहुत अच्छा जाग बनेगा अब एक स्पून की हेल्प से हम इसे पहले मिक्स कर लेंगे और आप देख सकते हैं यह जब अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो कितना बढ़िया जाग बना है और यह बहुत ही टेस्टी है पीने में अब इसे हम थोड़ा सा कॉफी पाउडर से गार्निश कर लेंगे तो हमारी पॉफेक्ट कॉफी एक दम रेडी है तो फ्रेंज कैसी लगी आपको यह रेसेपी मुझे जरूर कमें सेक्षिन में बताईएगा और अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और मेरी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले इल सी यू इन नेक्स रेसेपी तिल्दिन टेक केर बाई